हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने bilkis bano विवाद में अपना फैसला दे दिया है, यानी कि जो आरोपी थे उन्हें दोबारा से जेल में जाना पड़ेगा क्योंकि गुजरात सरकार की ओर से पहले उन्हें रिहा कर दिया गया था। तो आज इस वीडियो में हम इसी विषय पर विस्तार से बात करने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नई वीडियो में। वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को एक बार समझ लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज़ यानी कि खबर पर बात की। खबर को जानने के बाद हम इस पूरे मामले के बैकग्राउंड पर बात करेंगे, यानी कि इसकी पृष्ठभूमि को समझेंगे। पृष्ठभूमि के बाद हम सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है उस पर भी बात करेंगे और जो तमाम आरोपी हैं वो उनके सामने किस तरह के विकल्प बचते हैं उन विकल्पों को भी एक बार समझेंगे। और अंत में एक प्रश्न पर भी बात होगी। प्रश्न जो है वो प्रीलिम्स का है और आप वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो पूरा टॉपिक है इसे आप जीएस पेपर टू से जोड़ सकते हैं। भारतीय समाज है, न्यायपालिका है, महिलाओं से संबंधित मुद्दे हैं, वल्नरेबल सोसाइटी से जुड़े हुए जो खंड हैं वहां से आप इस टॉपिक को जोड़ सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले इस पूरे मामले का बैकग्राउंड क्या है उसको एक बार समझने की कोशिश करते हैं। तो इस पूरे विवाद की जो शुरुआत होती है वो साल 2002 में होती है गुजरात में। और साल 2002 में गुजरात में क्या हुआ था? गुजरात में हमें गुजरात के दंगे देखने को मिले थे। तो गुजरात के दंगों के दौरान महिला है bilkis bano, इनके साथ सामूहिक दुष्कर्म देखने को मिला था। इसके बाद इन्हें वहां के जो पीड़ितों का कैंप था वहां पर शिफ्ट किया जाता है, वहां पर ये अपनी रिपोर्ट दर्ज कराती हैं और रिपोर्ट के बाद ये मामला दर्ज होता है और इसकी जांच शुरू होती है। इसके बाद साल 2004 में bilkis bano ये आग्रह करती हैं कि इस मामले को सुप्रीम कोर्ट से आग्रह किया जाता है कि इस मामले को सीबीआई को ट्रांसफर कर दिया जाए। क्यों? क्योंकि उनका कहना था कि ये मामला अभी गुजरात कोर्ट के, गुजरात पुलिस के पास मौजूद है और गुजरात पुलिस जो है इस मामले में थोड़ी बायस्ड हो सकती है। इसकी वजह से मामला सीबीआई को ट्रांसफर होता है। सीबीआई मामले की जांच करती है और जांच के बाद 21 जनवरी 2008 को सीबीआई की जो स्पेशल कोर्ट थी वो 11 लोगों को आजीवन कारावास की सजा प्रदान करती है। इसके अलावा सात लोगों को बरी कर दिया जाता है और दो लोगों की पहले ही मौत हो चुकी थी फैसला आने से। तो इस तरह से 11 लोग जो हैं वो अभी भी आजीवन कारावास की सजा काट रहे हैं। इसके बाद तकरीबन 14 साल बीत जाते हैं। 14 साल बाद 2022 के आसपास जो एक आरोपी थे वो गुजरात सरकार के पास इस तरह का आग्रह लेकर जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट के पास आग्रह लेकर जाते हैं कि उन्होंने अब 14 साल तक की सजा पूरी कर ली है और उनका बर्ताव भी अच्छा रहा है तो उन्हें छोड़ दिया जाए। और इसी आग्रह पर विचार करने के बाद गुजरात सरकार 15 अगस्त 2022 को एक नोटिफिकेशन जारी करती है और उस नोटिफिकेशन के माध्यम से 11 आरोपियों को रिहा कर दिया जाता है। और ये जो रिहाई दी गई थी ये सीआरपीसी के सेक्शन 432 के तहत दी गई थी, यानी कि 432 के तहत उन्हें रिहा किया गया।
अब ये तो इस पूरे मामले का बैकग्राउंड हुआ। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो भारतीय संविधान में भी रिहाई को लेकर बहुत सारे प्रावधान आपको दिखाई दे जाएंगे। जैसे कि अगर आप अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल 72 को देखेंगे तो वहां पर राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया है कि राष्ट्रपति किसी व्यक्ति की सजा को माफ कर सकते हैं, उसको रिहाई दे सकते हैं, सजा को निलंबित कर सकते हैं, सजा को कम कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ अनुच्छेद 161 को अगर आप देखेंगे तो उसमें किसी राज्य की राज्यपाल को यह अधिकार दिया गया है कि वो किसी व्यक्ति की सजा को माफ कर सकते हैं। इसके अलावा हमने यहाँ पर सीआरपीसी की भी बात की थी, तो सीआरपीसी के सेक्शन 432 भी राज्य की सरकारों को यह आदेश देता है। यहाँ पर जब हमने अनुच्छेद बहत्तर और 161 की बात की थी तो यहाँ पर राज्यपाल और राष्ट्रपति को यह अधिकार मिले थे, लेकिन जो आप, आपका सीआरपीसी का सेक्शन फोर, फोर्टी, 432 है वो आपकी राज्य की सरकार को यह आदेश देता है, यह अधिकार देता है कि राज्य की सरकार किसी भी व्यक्ति की सजा को माफ कर सकती है। क्यों, क्यों अधिकार दिया गया है ये? तो ये अधिकार इसलिए मिला है क्योंकि आप जानते हैं कि जो आपका जेल का विषय है, जो प्रिजन का जो सब्जेक्ट है वो आपका स्टेट का टॉपिक है। तो आपके लिए यहाँ पर एक सवाल ये है, जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ये जो हम स्टेट सब्जेक्ट की बात करते हैं, यूनियन लिस्ट की बात की जाती है, कॉन्करेंट लिस्ट की बात की जाती है, ये आपका कौन से संविधान के कौन से पार्ट में, कौन से हिस्से में आपको दिखाई देगा। तो ये हमने सीआरपीसी की धारा 432 की भी बात की। अब इसके अलावा ये जो धारा 432 है यहाँ पर एक कंडीशन भी लगाई गई है। कंडीशन दरअसल ये है, यहाँ पर कहा यह गया है कि केवल राज्य की सरकार उन्हीं अपराधियों को छोड़ सकती है, उन्हीं अपराधियों को सजा, सजा माफ की जा सकती है जिन अपराधियों ने कम से कम 14 साल का जो सजा है उस सजा को पूरा कर लिया है। तो ये हमने इस पूरे विषय के बैकग्राउंड को समझ लिया, पूरा मामला क्या था, कहाँ से मामला शुरू होता है, संविधान के कौन से प्रावधान आपको इस पूरे मामले में दिखाई दे जाएंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं और सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले को लेकर क्या कहा है उस पर बात करते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है उससे पहले हमें यह समझना होगा कि आखिर सुप्रीम कोर्ट के सामने कौन-कौन से सवाल मौजूद थे। तो सुप्रीम कोर्ट के सामने जो इस संबंध में पहला सवाल था वो इस बात को लेकर था कि क्या गुजरात सरकार के पास सजा को माफ करने का अधिकार मौजूद है, क्या गुजरात सरकार ने इस संबंध में जो नोटिफिकेशन जारी किया था वो वैलिड था। तो इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने अपने डिसीजन में यह कहा है कि गुजरात सरकार के पास उन आरोपियों की सजा को माफ करने का अधिकार मौजूद नहीं है। क्यों नहीं है? तो सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि माफी को, जो माफी का फैसला है यानी सजा को समाप्त करने का जो डिसीजन है वो डिसीजन वो सरकार ले सकती है जिसके क्षेत्राधिकार में उन लोगों को सजा दी गई थी। लेकिन अब हुआ क्या था, हमने पहले ही बात की थी कि ये जो पूरा मामला था सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को bilkis bano के आग्रह पर गुजरात से हटा करके मुंबई ट्रांसफर कर दिया था, यानी कि जो अंतिम डिसीजन आया था वो सीबीआई की मुंबई बेंच की ओर से आया था। इसका मतलब ये हुआ कि गुजरात सरकार इस मामले पर डिसीजन नहीं दे सकती थी। इस मामले पर डिसीजन देने का जो अधिकार था वो महाराष्ट्र की सरकार को था। तो इसी वजह पर, इसी आधार को, इसी बात को आधार बनाते हुए।
सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात सरकार के उस डिसीजन को पूरी तरह से नलिफाई कर दिया है। इसका मतलब ये हुआ कि अब इस पूरे मामले पर जो अंतिम डिसीजन है वो महाराष्ट्र की सरकार की ओर से लिया जाएगा। तो ये हमने सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन की भी बात कर ली है। अब हम अंत में देखते हैं कि क्या-क्या विकल्प आरोपियों के पास मौजूद हैं। तो अगर आप भारतीय न्याय प्रणाली को देखेंगे, भारतीय अपराध प्रणाली को देखेंगे, तो यहाँ पर सज़ा में छूट का जो प्रावधान है वो आपको दिखाई देगा। दुनिया की तमाम जो प्रणालियां हैं, तमाम जो लीगल सिस्टम्स है, वहाँ पर आपको इस तरह का प्रावधान दिखाई दे जाएगा। क्यों होता है इस तरह का प्रावधान, सज़ा क्यों माफ़ की जाती है? तो इसका बेसिक सा उद्देश्य यही है कि जो अपराधी हैं उन्हें सुधार का एक मौका दिया जा सके, उन्हें सेकेंड चांस दिया जा सके और सेकेंड चांस के माध्यम से उन्हें एक बेहतर नागरिक बनने के लिए प्रेरित किया जा सके। अब इस पूरे मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है? सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इस पूरे मामले में हमें कुछ परस्पर विरोधी स्थितियां दिखाई दे रही हैं, कुछ डिलेमा दिखाई दे रहा है। एक तरफ तो जो पीड़ित हैं उनके परिवार के अधिकार हैं, पीड़ित और उनके जो राइट्स हैं उसको लेकर बात की जा रही है। दूसरी तरफ जो दोषी हैं उनके दूसरे मौके का दावा है, यानी एक तरफ जो, जो आरोपी है वो दूसरा मौका देने की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ जो पीड़ित हैं वो कह रहे हैं कि हमारे भी कुछ अधिकार मौजूद हैं। तो ये एक भ्रम की स्थिति सुप्रीम कोर्ट के सामने वर्तमान समय में मौजूद है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अगर आप पुराने डिसीजन को देखेंगे इसी बात को लेकर, इसी टॉपिक को लेकर, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये जो दूसरे मौके की बात यहाँ पर की जा रही है, ये इस पर जो है सुप्रीम कोर्ट ने अपना संदेह व्यक्त किया था, अपना सस्पिशन दर्ज कराया था। क्यों कराया था? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि ये जो अपराध हुआ है ये बहुत जघन्य अपराध है और इस अपराध में आप इस तरह की सज़ा को माफ़ नहीं कर सकते हैं। और ये जो सज़ा माफ़ करने की बात है ये आपका कोई अधिकार नहीं है, ये स्टेट चाहे तो आपको दे सकता है और स्टेट चाहे तो ये देने से इनकार भी कर सकता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने आ, कहा है कि हम इस पूरे मामले में इंटरवेंशन नहीं करेंगे और अंतिम जो डिसीजन है वो महाराष्ट्र की सरकार की ओर से लिया जाएगा। तो अब एक विकल्प ये बचता है कि वो महाराष्ट्र की सरकार के सामने एक याचिका दायर कर सकते हैं और महाराष्ट्र की सरकार इस पूरे मामले पर विचार करेगी और मामले पर विचार करने के बाद महाराष्ट्र की सरकार की ओर से इस पूरे विषय पर अंतिम डिसीजन लिया जाएगा। तो ये हमने पूरे टॉपिक पर बात कर ली है। अब अंत में एक प्रश्न को भी देख लेते हैं। प्रश्न जो है वो प्रीलिम्स का है और आप वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर इस प्रश्न को आसानी से हल कर सकते हैं। आज का हमारा सवाल है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को सजा माफ करने, निलंबित करने या सजा को कम करने की शक्ति प्रदान करता है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुच्छेद बहत्तर, ऑप्शन बी अनुच्छेद एक सौ इकसठ, ऑप्शन सी अनुच्छेद एक सौ बत्तीस या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट बॉक्स में इस सवाल का जो भी सही जवाब है वो आप दे सकते हैं और मुझे उम्मीद है कि वीडियो में हमने जिन भी बिंदुओं पर बात की है वो आपको समझ में आए होंगे, वीडियो भी आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे कल यानी कि अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।